नेक्स्ट यहाँ पर हम देखते हैं कि जो फंक्शंस होते हैं विटामिन सी के फंक्शन क्या-क्या होते हैं। तो फंक्शन की बात करते हैं कि हमारे बॉडी में क्या रोल अदा करता है कि जो विटामिन सी हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। फर्स्ट तो हम देखते हैं कि कॉलेजन फाइबर्स को फॉर्मेशन के लिए हेल्पफुल होता है, या फिर जो हमारे कनेक्टिव टिश्यूज़ में कॉलेजन फाइबर्स होते हैं तो उनके फॉर्मेशन के लिए हेल्पफुल होता है, उसमें वर्क करता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, अब जैसे कि हम बात कर रहे हैं कॉलेजन फाइबर में फॉर्मेशन के लिए हेल्पफुल होता है, जैसे कि हम बात करते हैं कि वुंड हीलिंग को भी यहाँ पर रिकवर करने में हेल्प होगा, चोट वगैरह लग जाती है तो उसको भरने में भी हेल्पफुल करता है। तो ये हमारे कॉलेजन फाइबर के फॉर्मेशन में हेल्पफुल होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर vitamin C support to blood vessels, bone and cartilages. जो हमारे ब्लड वेसल्स होंगे, बोन्स होंगे और कार्टिलेजेस हैं, इन सभी को भी सपोर्ट प्रोवाइड करेगा, मतलब इनके लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल रहने वाला है। नेक्स्ट देखते हैं it is an antioxidant का काम करता है। तो जैसा कि हमने देखा था कि कोविड टाइम में सिट्रस फ्रूट खाने के लिए एडवाइस दिया जा रहा था कि सबसे ज़्यादा हो सके तो आप खट्टे पदार्थों का सेवन करें, विटामिन सी लें। क्यों? क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं anti haemorrhagic and anti infection भी होता है। तो ये तीनों हम यहाँ पर सबसे मेन रोल प्ले करेगा, इसलिए हम लोग विटामिन सी को भरपूर मात्रा में लेने को बोल रहे थे। एंटी हेमरेज के अलावा एंटी इन्फेक्शन का भी काम करेगा, एंटीबायोटिक का काम भी करेगा। तो ये हमारे विटामिन सी का मेन फंक्शन था, antioxidant, anti haemorrhagic, anti infection. अब एंटी हेमरेजिक में हम बात कर लेते हैं कि जो हेमरेज होता है, हेमरेज होने से रोकता है, तो एंटी हेमरेजिक का काम ब्लीडिंग, जो हमारे इंटरनल ब्लीडिंग हो, हो सकती है या फिर गम ब्लीडिंग हो सकती है कि खून निकलना, ब्रश कर रहे हैं तो ब्रश से भी जो हमारे मसूड़े से खून निकलने लगता है, तो ये विटामिन सी की कमी से ही होता है कि मसूड़े कमज़ोर हो, मतलब कमज़ोर तो नहीं बोलेंगे, इसमें हमारे ब्लीडिंग जल्दी से होने लगती है। नेक्स्ट एंटीऑक्सीडेंट का काम भी करेगा और एंटी इन्फेक्शन, मतलब एंटी इन्फेक्शन एंटीऑक्सीडेंट हम जानते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कि vitamin C increase absorption of iron of vegetable source. तो जो विटामिन सी होगा आयरन के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है। तो विटामिन सी अगर हमारे बॉडी में है तो वो आयरन के एब्जॉर्प्शन में भी हेल्पफुल करेगा। अगर इसी के अलावा विटामिन सी की अगर हमारे बॉडी में कमी हो जाती है तो आयरन का एब्जॉर्प्शन भी कम हो जाएगा या फिर रुक जाएगा और आयरन की कमी भी हो जाती है। हमेशा फॉलिक एसिड के साथ या फिर जो भी हमारे रहते हैं कि कुछ आयरन सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं तो उसके साथ साथ एस्कॉर्बिक एसिड या फिर एक छोटी सी टैबलेट भी दी जाती है।
तो ये हमारा हो जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं seventy percent of vitamin C lost in process of cooking. Starting में ही हमने बोल दिया था कि जो विटामिन सी होता है हीट अनस्टेबल होता है, तो यहाँ पर जो विटामिन सी होता है कुकिंग करने पर या फिर पकाने पर ये नष्ट हो जाता है, तो जो विटामिन सी है वो ख़त्म हो जाता है। खट्टा तो रहेगा लेकिन जो उसमें अंदर जो विटामिन है वो नष्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं most animal and plants can synthesis ascorbic acid from glucose. तो बहुत से प्लांट्स और बहुत से ऐसे एनिमल्स होते हैं जो कि ग्लूकोज के हेल्प से, ग्लूकोज से एस्कॉर्बिक एसिड का सिंथेसिस करते हैं। तो हम ये भी बोल सकते हैं कि बहुत से एनिमल और प्लांट्स जो होते हैं एस्कॉर्बिक एसिड का खुद से ही सिंथेसिस करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं it help in iron metabolism. अभी हमने देखा था एब्जॉर्प्शन के लिए भी हेल्पफुल होगा, इसके अलावा मेटाबॉलिज्म के लिए भी हेल्पफुल होगा। तो ये हमारे आयरन के मेटाबॉलिज्म के लिए हेल्पफुल होता है। मेटाबॉलिज्म होगा तो गुड एब्जॉर्प्शन भी देखने को मिलेगा। नेक्स्ट हम यहाँ फंक्शन देखते हैं कि मैचुरेशन ऑफ आरबीसीज। तो ये हेल्प करता है हमारे आरबीसीज के मैचुरेशन के लिए, बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो आरबीसी के लिए भी विटामिन सी बहुत ही हेल्पफुल है। Ascorbic acid help in steroid synthesis, जो हमारे स्टेरॉइड हार्मोन्स होते हैं उनके सिंथेसिस के, उनके उनके सिंथेसिस के लिए भी हेल्पफुल होता है हमारा ascorbic acid. Vitamin C is present in adrenal cortex, जो हमारी किडनी के ऊपर एक ग्लैंड होती है एडिनल कॉर्टेक्स में भी विटामिन सी प्रेजेंट होता है। तो ये हमारे विटामिन सी के रूप में वहाँ पर देखने को मिलेगा, या फिर बोल सकते हैं कि एडिनल कॉर्टेक्स में विटामिन सी हमें देखने को मिलेगा। नेक्स्ट हम देखते हैं it is use for prevention and treatment of common cold. जो विटामिन सी होता है हमारे कॉमन कोल्ड या फिर हाँ कॉमन कोल्ड बोल सकते हैं, इसके ट्रीटमेंट के लिए या फिर इससे प्रिवेंशन के लिए हेल्पफुल होता है। हम बोलते हैं कि सर्दी में खट्टे पदार्थ नहीं खाने चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है कि क्योंकि विटामिन सी जो होता है वो कॉमन कोल्ड के लिए हेल्पफुल होता है, उसको ठीक करने के लिए हेल्पफुल होता है, उसको प्रिवेंट करने के लिए, उसको ट्रीटमेंट के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। विटामिन सी इसका concentrated in the lens of eye. इसके अलावा जो हमारे आई लेंसेज में जो कॉन्ट्रैक्शन या फिर जो उसका जो कंसंट्रेशन होता है उसके लिए भी हेल्पफुल होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं regular intake of vitamin C reduce risk of cataract formation. तो अगर विटामिन सी का डेली हम इंटेक कर रहे हैं तो जो आईज से प्रॉब्लम, जो कैटरेक्ट की प्रॉब्लम है उसकी संभावना कम हो जाती है या फिर कैटरेक्ट नहीं देखने को मिलेगा। नेक्स्ट देखते हैं it also promote wound healing. हमने स्टार्टिंग बात कर लिया था कि कार्टिलेजेस के लिए फॉर्मेशन के लिए हेल्पफुल होता है, तो यहाँ पर भी हमें देखने को मिलेगा कि जो वुंड हीलिंग है उसे प्रमोट करता है या फिर उसे भरने में हेल्पफुल करता है। ये हमारे हो जाते हैं फंक्शन।